नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है बिवेक भारत द्वाज आप देख रहे हैं हमारे चैनल टेक्नलोजी विद बिवेक दोस्तो आपने देखा होगा जैसा कि कल Microsoft Office का हमने कह सकते हैं कि एक सीरीज बनाना शुरू की थी उसका पार्ट एक कल हम लेकर आये थे उसी में दोस्तो आज हम दूसरे वीडियो लेकर आये हैं और आपको बताएंगे कि Microsoft Office में आप किस तरीके से एक फॉर्म बना सकते हैं जैसा कि आपने देखा होगा दोस्तो रेजि वीडियो में आज उसका एक डैमो देकर दिखाएंगे आपको MS Office जो जाना है और यहां दोस्तों आप उपर देख पा रहे होंगे एक registration form लिखा आ रहा है विविक भारत द्वाच यह form मैंने बनाया है मैं इस पर क्लिक करके पहले आपको बता देता हूं यहां आप देखिए Opening a form using यह आपकी email id का इस्तमाल करेगा यहां आप देख पा रहे होंगे दोस्तों यह questions हमने बनाये थे यहां पर यह आप देख सकते हैं multiple types की questions और यह इस तरीके से दोस्तों जो है यहां पर response आता है average time लिखा रहा है कि कितने time के अंदर यह response आया और अभी form का status लिखा रहा ह है active तो दोस्तों मैं यह form कैसे बनेगा आपको बता देता हूं आप यह नीचे जो plus का sign देख पा रहे हैं home or action के पास इस पर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको जाना है create में forms के option पर जो आपको right side में दिख रहा है forms पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहां लिख सकते हैं दोस्तों यहां पर आपको टाइटल देना है माली जी मैंने यहां टाइटल देतिया है feedback form यह हमने feedback form बना लिया है description में लिख दिया है प्लीज fill this form और यहां से दोस्तों हम इसको right click करने वाले हैं यह देखिए यहां description आ गया है अब नीचे आप देख रहा है लिखा रहा है add your first question here तो हम यहां पर click करेंगे नीचे आपसे चार option पूछ रहा है जो भी आपको करना है उसके according माली जी मुझे text लेना है और text लेकर मुझे यहां पर जो है पहला question लिखना है name मैं यह आप name enter करा रहा हूं यह long answer अगर आप करना चाहते हैं तो आप यह long पर click कर देंगे इसको enable कर देंगे और अगर इसको आपको required रखना है कि इस field को सामने वाला हर हाल में भरे तो हम यह required कर देते हैं और यह टिक पर click कर देंगे तो देखिए दोस्तों यह पहला question आ गया है और name के सामने आपको start दिख रहा है जो कि बताता है कि यह field mandatory है आपको भरनी है दूसरा दोस्तो दिया हुआ है और मैंने इसको required करके कर दिया है मैं add question पर जाओंगा अब आप देख पा रहे हैं दोस्तों यहां पर date आपको देख रहा है तो आप यहां date पर select कीजिए और यहां लिख दीजिए option में date of birth और मैंने इसको भी required कर दिया है यह देखिए यह आ गया है दोस्तों date of birth ऐसे मैं एक चोथा कोशन लेता हूं मैं यहां पर दोस्तों चॉइस ले रहा हूं और हम यहां पर जैंडर ले लेते हैं तो मैंने यहां पर जैंडर ले लिया है और option में यहां पर हम दिदिया है मेल और ऐसे ही हम यहां दे देते हैं female दोस्तों यहां पर आप add option में और भी add कर सकते हैं अगर add करना चाते हैं तो नीचे आप देख रहे हैं आप इसको required कर सकते हैं और multiple answers बनाने हैं अगर आपको checkbox बनाना है तो आप यहां पर जो है यहां click कर देंगे तो अब यह checkbox होगा और यहां दोनों पर click हो सकता है लेकिन हमें यहां radio बटन का use करना है तो मैं इसको disable कर देता हूँ और यहां पर click कर देंगे इसी के साथ दोस्तों एक question all ले लेते हैं जिसको हम rating कर देते हैं और यहां हम लिख देते हैं होल seminar यह हम feedback form ले रहे हैं तो हम यहां पर ले लेते हैं session feedback और यहां पर यह देखी दोस्तों यह star rating देती है आप इसको change करके numbers भी कर सकते हैं पैसे यह numbers आ जाएगा हम अब इसको star रखते हैं आप अगर label बढ़ाना चाहते हैं दोस्तों stars का तो यहां दो से लेके 10 तक यह रहेगा हम by default इसको 5 करके required कर देते हैं और यहां पर यह देखी दोस्तों अब यह हमारा पूरा form बनकर ready हो गया है हमें करना क्या है दोस्तों यह आप देख रहा है feedback form में यहां पर यह जो arrow दिख रहा है send करने के लिए आप जैसे इस पर click करेंगे यहां लिखा रहा है copy link और email यह दोनों आप काम कर सकते हैं copy कर सकते email कर सकते हैं तो हम यहां से इसको copy कर लेते हैं copy हमने कर लिया है दोस्तों copy करने के बाद हम चलते हैं यहां पर हमारे browser पर और हम आपको बता देते हैं किस तरीके से यह form जो है फिलप होगा यह कैसे open होगा सामने यह भी हम आ अब इसको पेश्ट करने के बाद अब देखे दोस्तों यह फोपन हो गया है फीडबैक फॉर्म यहां हम कर थे एंटरी करने के बाद जो भी यह नीचे अब नीच्ती डोस्तों देख पा-रहा होंगे नहीं तो यह जाएगा close करना है तो close हो जाएगा तो हम यहां पर जो है date select कर लेते हैं और gender हमने select कर लिया है इसी के साथ दोस्तों हमने यहां पर session में 5 इसार feedback दे दिया है और यहां से हमने इसको submit कर दिया है देखी यहां लिखा गया है thanks your response was submitted अब हम चलते हैं हमारे एप पर एप पर जाने के बाद दोस्तों आप यहां देख पा रहे होंगे अभी तक जो questions का section आ रहा था उसी के पास में आपको response का section देखने लगा है देखी यह response आ गया है यहां देखिए average time लगा 31 seconds एक response आ गया है यहां पर देखिए आपको name phone number date of birth gender session इस तरीके से आपको देखेगा average rating आ गई है आप यह जो है criteria wise जो जो आपने दिये थे आप यहां पर newer to older older to newer भी कर पाएंगे और इस तरीके से दोस्तों यह दो से पांच मिट के अंदर आप कोई भी छोटा से छोटा form जो भी कह सकते है feedback हो चाई registration form हो यह form आसानी के साथ आप यहां बना सकते हैं और अब आप जब भी अपने office क नेक्स टाइम open करेंगे तो आपको देखिए दोस्तों यह form दिख रहा है पहले मैंने registration form बनाए था इसके बाद अभी मैंने आपको बना कर दिखाया feedback form अब आप इसको जब भी open करेंगे तो यह जो भी current scenario में रहेगा जितने भी responses आएंगे वह यहां पर आते जाएंगे और इनको यहां से monitor कर सकते हैं तो दोस्तों मैं आशा करता हूं आपको इस application का दूसरा part समज ganze कर मेंठागे पसंद आया होगा आप अपने दोस्तों में जयादा शियर कर सकते हैं चेल को सबसक्राइब कर सकते हैं Like कर सकते हैं और दोस्तों अभी जो और सीरीष बसी है उसमें आ मैं आपको एक separate वीडियो में बताऊंगा अभी के लिए दोस्तों इतना ही मेरा नाम है विविक भारत वाज थेंक यू